नमस्कार, मैं हूं योगेश चक्रवर्ती और आप देख रहे हैं RAD Network. और इस वक्त हम मौजूद हैं Patna के इनकम टैक्स चौराहे पे, जहां ये Poster लोगों के आकर्षण का केंद्र बना हुआ है। लोग अपनी गाड़ियां को रोक रोक कर इस Poster को देख रहे हैं। ये Poster में दिखाया गया है RJD के राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव को, RJD के नेता शहाबुद्दीन को और RJD के ही नेता राजबल्लभ यादव को। ये तीनों जेल में हैं और इसके Poster के ऊपर में लिखा गया है, कैदी बजा रहा थाली, जनता बजाओ ताली। मतलब कि RJD आज जो बीजेपी की रैली का विरोध कर रही है और उसको लेकर ता-, थाली बजा रही है, उसी के मद्देनज़र ये Poster लगाया गया है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि चुनावी साल है और चार से पाँच महीने के बाद बिहार में विधानसभा के चुनाव होने हैं। ऐसे में इस Poster के जरिए जो ऐसे में विरोधी दल के जो लोग हैं, ये बिहार की जनता को बताना चाहती है कि कहीं ना कहीं अगर आप RJD को मौका देंगे तो इसका परिणाम क्या होने वाला है। हम आपको बता दें कि पिछले कुछ दिनों में तेजस्वी यादव ने बेहद ही आक्रामक तरीके से सत्ता प्रतिष्ठान की बखिया उधेड़ी है और हर मौके पर सरकार पर निशाना साधने से नहीं चूकते हैं। और उसी का नतीजा है कि आज RJD जो है थाली बजा रही है बीजेपी की Virtual rally के खिलाफ। ये बताना चाह रही है कि बिहार की जनता की थाली में अनाज नहीं है, चावल दाल रोटी नहीं है, लेकिन आप Virtual rally कर चुनाव की तैयारी कर रहे हो, लेकिन जनता भूखी प्यासी है। पहले जनता के लिए रोटी की तो व्यवस्था कर दो, उसके बाद आप Virtual rally करो, चुनाव की तैयारी करो, कौन रोक रहा है। लेकिन बीजेपी और जो इनके विरोधी हैं जेडीयू, वो इस अंदाज में RJD को जवाब दे रहे हैं और ये दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि RJD के जो अध्यक्ष हैं, RJD को जो नेता हैं, वो जेल में हैं और इनको अगर आप, इनकी बात अगर आप सुनते हैं तो कहीं ना कहीं इसका खामियाजा आपको भुगतना पड़ेगा। आइए हम आपको सुनाते हैं जेडीयू के नेता नीरज कुमार इस Poster के बारे में क्या कुछ कह रहे हैं।
Poster किसने लगाया यह तो हम नहीं जानते, लेकिन जो शीर्षक है वो बड़ा मज़ेदार है। कैदी बजा रहे थाली, जनता खूब बजा रही ताली।
सच को कबूल करवाया है। भाई जुडिशियल माइग्रेंट है ना, चाहे लालू यादव हो, चाहे राजवल्लभ यादव हो, चाहे शहाबुद्दीन हो, न्यायिक प्रवासी हैं, तो इसी पार्टी के कुनबे हैं। तो आज नकलची तेजस्वी यादव जो थाली बजाने का नकल करने वाले हैं, तो आज पिताजी भी थाली बजावे हैं जेल में, और जो उनके राजनीति के वंश गोत्र हैं, क्योंकि उनके पिताजी तो महामंडलेश्वर है अपराध जगत के, सबको दीक्षा वही दिए हैं। तो जितना जेल में सब न्यायिक प्रवासी जुडिशियल माइग्रेंट हैं वो लोग बजाएंगे। तो उसी को Poster में लगता है दिखाया गया है, जो मैंने मीडिया में देखा है। तो सच तो सच होता है। घोटालोबाजों की फौज बजा रही घंटा, गरीबों की छिन थाली दिखा दी अपनी मंशा। सत्ता के सारथी चम्मच से करे आरती, तेज नहीं चतुर है सब, ठग लेंगे ना जाने कब, रहिएगा सावधान, लीजिए इनको पहचान। ये तो सच है भाई। भ्रष्टाचार के राजकुमार हैं, भ्रष्टाचार वंशवाद परिवारवाद का पर्याय है लालू परिवार। तो आज पूरा लेकर बजाइए, तिहाड़ जेल से लेके होटवार जेल से लेकर करके बेऊर जेल तक जितने राजनीति के वंश गोत्र के लोग हैं सब मिलकर थाली बजाइए, तो जनता भी ताली बजाएगी कि चकाचक है। देखिए कैसा इंजेक्शन कानून का लगा कि आज इनको ताली ब-, थाली बजाने के लिए जेल मिला और जनता रोड पर ताली बजा रही है।
कल मंत्री नीरज कुमार ने कहा था कैदी नंबर तैंतीस सौ इक्यावन का Poster कब आएगा, हजार से ऊपर जो नरसंहार हुए हैं उसका Poster कब आएगा। आज Poster आ गया, कल नरसंहार का भी आएगा क्या सर?
नहीं, देखिए सच तो सच होता है ना। इस सवाल को तो पूछना आवश्यक है कि भाई आप छाती काहे नहीं पीट रहे हैं, थाली काहे पीट रहे हैं? जहाँ जहाँ नरसंहार हुआ था वहाँ जाकर पश्चाताप के लिए छाती पीटते आप। आई दिन में क्यों कर रहे हैं ग्यारह बजे दिन में? भाई आप तो एसी वाले हैं, लेकिन आपके कार्यकर्ता जो हैं वो तो बेचारे अरबपति तो है नहीं आपके जैसा, धन बल के लोग हैं नहीं, तो शाम में करते लाइट उट भी रहता है, बिजली उजली का दिक्कत नहीं है। ललटेन युग नहीं तो ललटेन दिखाने में लाज लग रहा था। थाली के साथ ललटेन रखते तो शाम में और जगह हंसाई होता। तो चतुराई कर रहे हैं, तो चतुराई करिएगा तो हम लोग हैं पॉलिटिकल मजिस्ट्रेट, सीधा पकड़ते हैं आपकी हर चालबाजी को पकड़ने को तैयार है। अब अरबपति हैं ही, और ये भी श्रमिक बनने की तैयारी में है। तो हमको लगता है सच का एहसास व्यक्ति को होना चाहिए।
तो सुना है आपने नीरज जी को, इनका कहना है कि जो Poster हैं उसके मजमून साफ हैं और Poster किसने लगाया इससे मतलब नहीं है, लेकिन Poster कहीं से भी गलत नहीं है। तो एक तरफ विपक्ष जो है सरकार पर निशाना साधने का मौका नहीं छोड़ रहा, दूसरी तरफ जो है उनके विरोधी जो हैं इन पे भी हमले करने के तरह-तरह के तरीके ढूंढ रहे हैं और ख़ास करके जो इनके नेता जेल में हैं उनको लेकर अक्सर इनकी दुखती रग पर, RJD की दुखती रग पर हाथ रखने का मौका नहीं छोड़ते। Yogesh Chakraborty, RAD Network, Patna.